Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी, क्या हाल चाल है? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है, डेली सुबह साढ़े नौ बजे अपनी क्लास होती है, जहां पर हम लोग Railway Group D के लिए कंप्लीट डिटेल में science पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं, सभी आप लोग जुड़ जाइए। गुड मॉर्निंग आप सभी को। तो कल हम लोगों ने Cell यानी कोशिका स्टार्ट करा था, तो कोशिका को आज हम लोग खत्म करते हैं। चलिए, और सर क्वेश्चंस के लिए क्या करें भैया, डेली 1 पीएम 2 पीएम पे आपको क्वेश्चंस करवाता हूं। 1 पीएम पे science के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, 2 बजे science के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, और इन दोनों ही क्लासेज में हजारों बच्चों में आप लोगों को आपकी रैंक मिलती है। तो सर ज्वाइन कैसे करना है, अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए, गोल सेलेक्ट करिए SSC एग्जाम नॉन टेक्निकल, ठीक है, इसके स्पेशल क्लासेज में आ जाइए, मेरा नाम सर्च करिए Neeraj Jangid, मुझे फॉलो कर लीजिए, इधर स्पेशल क्लासेज में आपको क्लास मिल जाएगी। जो भी क्लास आप लोग खोलोगे, एक बार आप लोगों से कोड पूछा जाता है, अगर नए बच्चे होते हैं तो नीरज इलेवन लगा के इसको अनलॉक कर लीजिएगा। हालांकि मैं आप लोगों को Telegram चैनल पे भी यह डाल देता हूं, Telegram चैनल से जुड़ जाइए। ठीक है, चलिए क्लास स्टार्ट करें आज की, Cell यानी कोशिका का पार्ट टू। चलिए स्टार्ट करते हैं Cell यानी कोशिका का पार्ट नंबर टू। चलो आ जाओ। चलो देखो, कल मैंने आप लोगों को क्या बताया था, है ना, शॉर्ट में मैं आप लोगों को बता देता हूं कि हमारी पूरी बॉडी बहुत सारी Cell से मिलकर बनी होती है, बहुत सारी कोशिका से मिलकर बनी होती है। बेसिकली Cell के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, इस कोशिका के बारे में पढ़ने वाले हैं, इसकी कोशिका में क्या-क्या चीजें पाई जाती है। और मैंने आपको बताया था कोशिका दो प्रकार की होती है, एक होती है प्रोकैरियोटिक, एक होती है यूकैरियोटिक। सर प्रोकैरियोटिक वाली कोशिका कहां पर मिलती है? बैक्टीरिया में यानी जीवाणु में मिलती है। और इसके अलावा प्लांट में, फंगस में, एनिमल्स में, सभी में कौन सी कोशिका मिलती है? यूकैरियोटिक कोशिका मिलती है। एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में छोटा सा डिफरेंस क्या था, जैसे मैंने आपको बताया था जो प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है ना सर, उसमें न्यूक्लियस यानी केंद्रक नहीं पाया जाता, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता, उसमें गोल्जी बॉडी यानी गोल्जी काय नहीं पाया जाता। जबकि सर यहां पर जो यूकैरियोटिक कोशिका होती है ना, तो इसमें न्यूक्लियस यानी केंद्रक आपको मिलेगा, माइटोकॉन्ड्रिया मिलेगा, गोल्जी बॉडी गोल्जी काय मिलेगा। तो पहले मैं आप लोगों को यह बता देता हूं कि प्रोकैरियोटिक कोशिका में क्या-क्या मिलता है। जो चीजें प्रोकैरियोटिक कोशिका में होगी वो यहां पर भी होगी। तो जरा मुझे बताइए, मैंने आपको क्या-क्या बताया था प्रोकैरियोटिक कोशिका में क्या-क्या मिलता है? सर एक तो कोशिका भित्ति मिलती है यानी cell wall मिलती है, कोशिका भित्ति।
क्लियर, यानी cell wall. और इसके अंदर एक और लेयर होती है जिसको आप लोग बोलते हैं कोशिका झिल्ली, जिसको इंग्लिश में आप लोग बोलते हो cell membrane. तो दो चीज तो ये मिलती है। और क्या क्या मिलता है सर? इसके अंदर क्या मिलता है? एक लिक्विड मिलता है, लिक्विड मिलता है जिसको हम लोग बोलते हैं साइटोप्लाज्म। क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म। हिंदी में क्या बोलते हैं? हिंदी में बोलते हैं सर कोशिका द्रव्य। और क्या क्या मिलता है बताओ? मैंने आपको बताया था इस कोशिका के अंदर कुछ धागे जैसी कुछ संरचना होती है, धागे जैसे कुछ स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जिसको आप लोग बोलते हैं क्रोमोसोम। तो क्रोमोसोम भी आप लोगों को मिलेंगे। तो बेसिकली ये आप लोगों को चार चीजें मिलती है, कोशिका भित्ति यानी cell wall, कोशिका झिल्ली यानी cell membrane, क्रोमोसोम और आपको साइटोप्लाज्म। ये चार चीजें मिलेगी। साथ में एक चीज और मिलेगी, ठीक है, राइबोसोम भी मिलेगा। हालांकि अभी मैं आप लोगों को केवल ये चार चीजें पढ़ा रहा हूं, जब राइबोसोम पढ़ाऊंगा तब मैं आपको लिखवा दूंगा कि भैया ये प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक दोनों में मिलता है, ठीक है। तो कल के स्किल्स के बारे में पढ़, पढ़ लिया था हमने, cell wall पढ़ लिया था, कोशिका भित्ति पढ़ लिया था, कोशिका झिल्ली हम लोगों ने पढ़ लिया था, ठीक है। ये दो चीजें हम लोग पढ़ चुके थे। चलो आगे चलते हैं, ठीक है। ये cell wall, cell membrane, ये हम लोग चीजें पढ़ चुके थे। आज हम लोग बात करते हैं साइटोप्लाज्म की, यानी कोशिका द्रव्य की। क्या साइटोप्लाज्म प्रोकैरियोटिक कोशिका में पाया जाता है क्या? बिल्कुल सर पाया जाता है। जो चीजें प्रोकैरियोटिक में होगी वो यूकैरियोटिक में भी होगी क्या? बिल्कुल सर वो यूकैरियोटिक में भी होगी। अब ये साइटोप्लाज्म है क्या, कोशिका द्रव्य क्या है, आप लोग मुझे समझाइए। दोस्तों एक्चुअली में क्या होता है, ये जो हमारी कोशिका होती है ना, कोशिका मान लेते हैं ये हमारी प्रोकैरियोटिक Cell है यानी प्रोकैरियोटिक कोशिका है, और ये मान लेते हैं ये यूकैरियोटिक Cell है यानी यूकैरियोटिक कोशिका है। दोस्तों यूकैरियोटिक Cell में तो न्यूक्लियस पाया जाता है, केंद्रक पाया जाता है, जबकि सर यहां पर न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। क्लियर है क्या? तो दोस्तों कोशिका के अंदर क्या होता है, एक लिक्विड पार्ट होता है, एक लिक्विड पार्ट होता है, इसे ही हम लोग बोलते हैं साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य। अगर बात करी जाए यूकैरियोटिक कोशिका में वो वाला लिक्विड कहां पर मिलेगा सर? इस न्यूक्लियस के बाहर मिलेगा, इस जगह मिलेगा। क्लियर? तो इसको आप लोग बोलेंगे साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य। बट मैं आप लोगों को जानकारी के लिए बता दूं, यह जो मैंने आपको डेफिनेशन बताई ना, ये बिल्कुल एग्जैक्ट या सही डेफिनेशन नहीं है। एक्चुअल में होता क्या है, ध्यान से आप लोग समझेंगे प्लीज। जैसे मैंने आपको बताया यूकैरियोटिक कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है क्या? बताओ, क्लियर है? बताओ पाया जाता है क्या? पाया जाता है क्या? जी सर माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, तो मैं लो इस पे एम करके टिक कर दिया मैंने, जी सर पाया जाता है। अरे भैया अजय भारती जी क्यों पढ़ रहे हो आप? सर बूस्टर वाले बच्चों पे इधर भी ध्यान दे लेना, बूस्टर वाले बच्चों पे दोगे तो इधर भी दे लेना। ये क्या दे रहा हूं मैं, ध्यान तुम नहीं दे रहे, सिलेक्शन तो होना नहीं तुम्हारा, फालतू में कमेंटबाजी करवा लो, सुबह सुबह मूड ऐसे कर देते हो टीचर का।
चल रहा है सर केमिस्ट्री कब होगी, सर biology पूरी हो रही ना? भैया biology तो पूरी हो रही है, दो चार दिन में बिल्कुल ही पूरी हो जाएगी। आप ऐसे बैठे रह जाओगे, पहले भी ऐसे बैठे थे, अब भी ऐसे बैठे रह जाओगे। अरे बाकी बच्चों से सीखो जो पढ़ रहे हैं यहाँ पर, उनसे सीखो, फालतू के कमेंट नहीं करते। दो चार आ, आ जाते हैं उठ उठ के। एक बजे वाली क्लास में देखो कितने अच्छे से सब बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, और तुम जो दो चार इधर उधर लगे रहते हो ना, ये तो इन्हीं का सिलेक्शन नहीं होगा। पता नहीं क्या क्या करते रहते हो, पढ़ाई करते नहीं हो सुबह सुबह। आ जाओ। तो सर मैंने आपको बताया था यूकैरियोटिक कोशिका में और भी कुछ चीजें पाई जाती है, जैसे एक्स्ट्रा चीज मैं बताऊं गोल्जी बॉडी, शॉर्ट में लिख दिया मैंने जीबी, इसको भी मैंने टिक कर दिया। अब बात आती है, अभी मैं केवल इन दो कोशिकांग के बारे में बात कर रहा हूं, माइटोकॉन्ड्रिया और गोल्जी बॉडी के बारे में। दोस्तों ये मिलेंगे कहां पर? अल्टीमेटली सर ये कोशिका के अंदर ही तो होंगे, तो कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हो कि इस लिक्विड वाले पार्ट के में ही तो रहेंगे, लिक्विड वाले पार्ट में रहेंगे, ऐसे थोड़ी कि अलग रहेंगे। तो कुल मिला के आप लोग साइटोप्लाज्म बोल किसको रहे हो, कोशिका द्रव्य बोल किसको रहे हो? एक तो कोशिका के अंदर, एक तो सेल के अंदर लिक्विड वाला पार्ट होता है, ठीक है सर, एक तो लिक्विड वाला पार्ट होता है यानी एक तो तरल वाला भाग होता है। दूसरी चीज क्या होती है, इसमें कुछ कोशिकांग भी तो है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया भी इसी में होगा, गोल्जी बॉडी भी इसमें होगा। तो ये सारी चीजें मिलकर आप लोगों के मतलब बेसिकली लिक्विड वाला पार्ट और इसके अलावा अगर कोई कोशिकांग है तो सब मिलकर आप लोगों का कहलाएगा साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य। सर अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि कोशिका में केवल जो लिक्विड वाला पार्ट है ना, इनको काउंट मत करो, केवल और केवल जो लिक्विड वाला पार्ट है ना उसको क्या बोलोगे? केवल और केवल लिक्विड वाले पार्ट को कौन बताएगा? चलो मैं इधर लिख देता हूं। अगर केवल और केवल लिक्विड वाले पार्ट की बात करें, केवल और केवल लिक्विड पार्ट की बात करें, तरल भाग की बात करें, तो उसको क्या बोलेंगे जरा बताइए। मैंने बताया था एक बजे वाली क्लास में, बताओ। तो उसको हम लोग बोलते हैं साइटोसॉल। उसको क्या बोलते हैं? साइटोसॉल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? साइटोसॉल बोलते हैं, ध्यान रखेंगे। कहानी क्लियर है? ठीक है। अब सर ये बताइए इस कोशिका द्रव्य का काम क्या है, साइटोप्लाज्म का काम क्या है? तो जैसे अगर बात करें कोई यूकैरियोटिक कोशिका है, कोई यूकैरियोटिक सेल है, तो उसमें क्या होता है, जैसे कोशिका में सबसे बाहर वाली लेयर को तो आप लोग कोशिका भित्ति बोलते हो, cell wall बोलते हो। इसके अंदर जो लेयर होती है इसको आप लोग क्या बोलते हो? इसको आप लोग बोलते हो cell membrane यानी कोशिका झिल्ली। अगर यूकैरियोटिक कोशिका है तो भैया उसमें न्यूक्लियस भी मिलेगा ना, उसमें केंद्रक भी मिलेगा ना। तो कुल मिला के मैं बात बोल सकता हूं क्या कि ये जो आप लोगों की cell membrane है यानी कोशिका झिल्ली है और न्यूक्लियस है, इसके बीच में जो ये आप लोगों का ये वाला पार्ट पाया जा रहा है, इसको आप लोग क्या बोल रहे हो? इसको आप लोग क्या बोल रहे हो? साइटोप्लाज्म बोल रहे हो, कोशिका द्रव्य बोल रहे हो। तो कुल मिला के जो आपकी प्लाज्मा झिल्ली है और केंद्रक के बीच में पाया जाने वाला जो के मध्य उपस्थित होता है, ये आप लोगों का साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य, ठीक है। इसकी मैंने आप लोगों को लोकेशन बता दी, ठीक है।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सर साइटोप्लाज्म के और कुछ भी काम है क्या, कौन बताएगा, कौन बताएगा साइटोप्लाज्म के कुछ और काम भी है क्या, जरा मुझे बताओगे, जल्दी से बताओ, बताओ। देखो अगर हम लोग बात करें यूकैरियोटिक कोशिका की, चलो जैसे प्रोकैरियोटिक कोशिका की बात कर लो, मैंने आपको बताया प्रोकैरियोटिक कोशिका में राइबोसोम भी पाया जाता है, तो दोस्तों राइबोसोम इधर ही तो मिलेगा। अगर यूकैरियोटिक कोशिका की बात करें तो यहां पर माइटोकॉन्ड्रिया भी मिलेगा, गोल्जी बॉडी भी। तो बेसिकली दोस्तों ये उनको एक प्रोटेक्शन दे रहा है कि जैसे मैं आप लोगों को बोलूं कि आपके पास में कोई गिफ्ट है, कांच का कोई गिफ्ट है, आप लोगों को एक जगह से उसको दूसरी जगह पर लेके जाना है। अब ऐसे थोड़ी भैया एक्टिवा की डिग्गी में डाला, ले भैया चल रहे हैं खूब दचके वचके आ रहे हैं, पता पड़े जब गिफ्ट देने के लिए गए तो टूटे हुए कांच दे रहे हैं उनको। तो आप लोग अगर चाहते हो वो गिफ्ट अच्छे से दूसरी जगह पहुंच पाए तो आप लोग क्या करोगे, उस जो गिफ्ट को अच्छे से कपड़े से आप लोग चारों तरफ से रैप कर देंगे कपड़े से। अब आराम से आप लोग डिग्गी में डालो, बढ़िया दच के आए कुछ भी आए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो सिमिलरली जो आप लोगों के कोशिकांग है, माइटोकॉन्ड्रिया है, राइबोसोम है, इनकी टूट फूट होने से कौन बचाएगा, ये साइटोप्लाज्म में बचाएगा। आराम से साइटोप्लाज्म में बिल्कुल सेफ है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी आप लोगों को एनर्जी कैसे मिलती है सर, जब हर कोशिका के पास में ग्लूकोज पहुंचेगा ना, ग्लूकोज, ग्लूकोज, और हर कोशिका के पास में ग्लूकोज में जब ऑक्सीजन जाके ऐड होगी ना, तब जाके कोशिका को मिलेगी एनर्जी, और साथ में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी रिलीज होती है। लेकिन दोस्तों इसका जो स्टेप होता है ना, ऐसा नहीं है ये मैंने पूरा का पूरा बता दिया ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन मिलकर एनर्जी देंगे, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी रिलीज करेंगे। ये बहुत सारी स्टेप्स में होती है। इसका पहला स्टेप क्या होता है, कौन मुझे बताएगा, सबसे पहला चरण क्या होता है इसका, सबसे पहला स्टेप क्या होता है सर, सबसे पहला स्टेप क्या होता है, जो ग्लूकोज होता है ना, जो ग्लूकोज होता है पहले टूटता है सर आप लोगों का पायरुविक एसिड में, जिसको आप लोग बोलते हो पायरुविक अम्ल। तो सबसे पहले तो ये टूटेगा पायरुविक अम्ल में, ये पहला स्टेप है। दोस्तों इस प्रक्रिया को क्या बोला जाता है, एनटीपीसी में 10 से 12 बार क्वेश्चन आया केवल इस चीज का, ठीक है। तो इस वाली प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं ग्लाइकोलिसिस। इस वाली प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, ग्लाइकोलिसिस। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि सेल में जो ग्लाइकोलिसिस होता है ये कहां पर होता है, तो ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया कहां पर होती है दोस्तों, ये साइटोप्लाज्म में ही होती है यार, कोशिका द्रव्य में ही होती है, समझ गए क्या। तो कोशिका द्रव्य के देखो मैंने आप लोगों को दो काम बता दिया। चले आगे आ जाओ, बहुत बढ़िया, आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बा, अब बात करते हैं क्रोमोसोम की। तो मैंने आप लोगों को कितनी चीजें बताई है अभी तक प्रोकैरियोटिक कोशिका में, बताओ सर। कोशिका भित्ति बता दी, cell wall बता दी, cell membrane बता दिया, साइटोप्लाज्म बता दिया। चौथी चीज मैं बता रहा हूं आप लोगों को क्रोमोसोम। अब सर ये क्रोमोसोम क्या होते हैं, आइए मैं आप लोगों को बताता हूं। देखो बहुत आसान भाषा में समझो इसको। जैसे ये हमारी कोशिका है ना दोस्तों, इस कोशिका में क्या होता है, कुछ ऐसे धागे जैसे कुछ संरचना पाई जाती है, धागा जैसा कुछ संरचना पाई जाती है, ठीक है।
इसे ही आप लोग क्या बोलते हैं? क्रोमोसोम बोलते हैं। क्लियर है क्या? एक्चुअली में ये धागा आप लोगों को अभी बहुत अच्छे तरीके से अरेंज करा हुआ नजर आ रहा है क्या? नहीं सर, अच्छे से अरेंज नहीं है। तो जब क्या होता है, हमारी बॉडी ग्रोथ करती है ना, तो पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिका बनती है। इस प्रोसेस को बोलते हैं सेल डिवीजन, है ना। जैसे मान लीजिए मैं आप लोगों को बोलूं ये कोशिका है, इससे नई कोशिका बन रही है, तो कुल मिला के जो अंदर का क्रोमोसोम था ये भी तो बटेगा। तो अगर आप लोगों को बांटना है पहले उसको अरेंज तो करो। जैसे मुझे एक चीज बताइए, आप लोग घर में सब्जी लेकर आए, आपने आलू और प्याज दोनों एक जगह मिक्स कर दिए। अब मान लीजिए आपको एक व्यक्ति को आलू देना है, एक व्यक्ति को प्याज देना है, तो भैया पहले उसको अलग अलग तो छाटोगे ना, आलू को एक तरफ रखोगे, प्याज को एक तरफ रखोगे, ऐसे थोड़ी मिक्स में से उठा के दे दोगे। तो एक व्यक्ति के पास में आलू और प्याज पहुंच जाएंगे, एक व्यक्ति के पास में भी आलू और प्याज पहुंच जाएंगे, तो पहले छाटोगे ना। तो सिमिलरली जब कोशिका विभाजन होता है ना, सेल डिवीजन होता है, ये जो धागे होते हैं ना एक प्रॉपर स्ट्रक्चर ले लेते हैं, एक प्रॉपर स्ट्रक्चर ले लेते हैं, देखो ऐसे ले लेते हैं, एक प्रॉपर आप लोगों के स्ट्रक्चर से बन जाते हैं धागे कैसे, है ना, ये ऐसे। इसको आप लोग बोल रहे हैं बेसिकली क्रोमोसोम, इसको बोलते हैं क्रोमोसोम। जब एक बिल्कुल प्रॉपरली स्ट्रक्चर हो जाता है ना, बिल्कुल ऐसे अरेंज हो जाते हैं, बिल्कुल ये अरेंज हो जाता है, इसको बोल रहे हैं आप लोग क्रोमोसोम। क्लियर है क्या? अब बात करी जाए सर, एक जो क्रोमोसोम होता है, ये जो धागा होता है किससे मिलके बना होता है? तो ये जो क्रोमोसोम होते हैं ये किससे मिलके बने होते हैं? ये आप लोगों के डीएनए और एक प्रोटीन से मिलके बने होते हैं जिसका नाम है हिस्टोन प्रोटीन, जिसका नाम क्या है? Histone protein. क्लियर है क्या? पहली चीज तो ये, अभी सब चीजें समझाऊंगा, बहुत सारे डाउट आप लोग को आ रहे होंगे, टेंशन मत लीजिए। दूसरी चीज आप लोगों से पूछा जाता है कि इस क्रोमोसोम की सबसे छोटी इकाई क्या है। अगर आप लोगों से पूछा जाए क्रोमोसोम की सबसे छोटी इकाई क्या है, तब आप लोगों का आंसर क्या होगा दोस्तों? आपका आंसर होगा दोस्तों जीन। क्या होगा? जीन। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि भैया ये जीन किससे मिलके बना होता है, तो जीन भी भैया क्रोमोसोम किससे मिलके बना हुआ है? सर डीएनए और प्रोटीन से। और आपने बोला क्रोमोसोम की सबसे छोटी इकाई क्या है? जीन, यानी बहुत सारे जीन मिलके क्या बना रहे होंगे? क्रोमोसोम बना रहे होंगे। तो वो एक जीन भी किससे मिलके बना होगा? तो जीन भी दोस्तों किससे मिलके बना होगा बताओ? सर डीएनए से और हिस्टोन नामक एक प्रोटीन से मिलके बना होगा। कहानी क्लियर है? क्लियर है? अब क्वेश्चन ये आता है कि सर ये डीएनए क्या होता है, व्हाट इज डीएनए? तो दोस्तों डीएनए और आरएनए की कल एक अलग से क्लास लूंगा डिटेल में, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को अभी थोड़ा सा समझा देता हूं। देखो दोस्तों, आपको पता है आपसे, आप में आपके पेरेंट्स से कुछ ना कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आए होंगे, कुछ ना कुछ विशेषता आई होगी। जैसे मान लीजिए हो सकता है आप लोगों के दोस्तों हेयर्स आपके माता जी के जैसे हो, या फिर मान लीजिए आपकी हाइट जो है वो आपके पिताजी पे गई हो, या फिर आपका फेस का कट आपकी मम्मी पे गए हो, है ना। कुछ ना कुछ कैरेक्टर्स होते हैं, कुछ ना कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती है जो आप लोगों को आपके पेरेंट्स से मिलती है, है ना। कुछ चीज बोलते हैं ना यार ये चीज इसके नाना पे गई है, है ना, ये इसके भैया इसकी हाइट बिल्कुल पापा पे गई है, या फिर इसका फेस कट बिल्कुल है ना नाना के जैसे गया है। समझ रहे हो बात को? तो कुल मिला के बात है दोस्तों, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कुछ ना कुछ तो आ रहा होगा। जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो कैरेक्टरिस्टिक्स आ रही है, जो विशेषता आ रही है, वो किसी ना किसी की वजह से तो आ रही होगी ना। तो ह्यूमंस में वो किसकी वजह से आती है? डीएनए की वजह से आती है। इसीलिए डीएनए को हम लोग बोलते हैं जेनेटिक सब्सटेंस। इसको हम लोग बोलते हैं जेनेटिक सब्सटेंस यानी आनुवांशिक पदार्थ। तो अगर आप लोगों से पूछे जाए कि मानव में आनुवांशिकता के लिए कौन सा पदार्थ रेस्पॉन्सिबल है, आनुवांशिकता क्या होती है? एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में गुणों का आना। तो जेनेटिक सब्सटेंस आनुवांशिक पदार्थ अगर आप लोगों से पूछे मानव में, तो मानव में आनुवांशिक पदार्थ कौन सा होगा दोस्तों? कौन सा होगा? डीएनए होगा, ध्यान रखो। क्लियर है क्या? क्लियर है? चले आगे आ जाओ। अब सर इस डीएनए के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग कल, है ना, टेंशन मत लो आप लोग, अभी केवल इस क्रोमोसोम पे बात करो, ठीक है। अब एक्चुअली में क्या होता है दोस्तों, हमारी कोशिका में जो ये क्रोमोसोम होता है ना, क्रोमोसोम है ना, ये हमारी कोशिका में जो क्रोमोसोम मिले थे ना, इसकी संख्या अलग होती है। जैसे कुत्तों की जो कोशिका होती है, डॉग की जो सेल होती है ना, उसमें जो क्रोमोसोम की संख्या वो अलग है। बिल्ली में, बिल्ली की जो कोशिका है उसमें क्रोमोसोम की संख्या अलग है। तो ध्यान रखेंगे जो क्रोमोसोम्स आप लोग को मिलते हैं ना, हमेशा किसमें मिलेंगे? पेयर में मिलेंगे, जोड़ों में मिलेंगे। किसमें मिलेंगे? पेयर में मिलेंगे, जोड़े में मिलेंगे। तो अगर पूछा जाए मानव शरीर में, मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, तो आप लोग बोलेंगे मानव शरीर में जो क्रोमोसोम्स होते हैं ना, वो कितने होते हैं दोस्तों? तेईस पेयर होते हैं, तेईस जोड़े होते हैं। क्लियर है? ऐसे एक जोड़ा, दूसरा जोड़ा, तीसरा जोड़ा, चौथा जोड़ा, पांचवा जोड़ा, छठा जोड़ा, टोटल कितने जोड़े होते हैं? तेईस जोड़े होते हैं। अगर आप लोगों से संख्या पूछे तो संख्या कितनी हो जाएगी? छियालीस क्रोमोसोम हो जाएगी। तो ऐसे ही आप लोगों से केवल ऐसा नहीं है कि मनुष्य के ही आप लोगों को ध्यान रखना है कि मनुष्य में तेईस जोड़े क्रोमोसोम्स होते हैं, ऐसे किसी का भी पूछ सकता है। ऐसे तो भैया किसी का तो मतलब आपको अरबों डाटा याद रखना पड़ेगा। मैं आप लोगों को बता रहा हूं किस किस का याद रखना है आप लोगों को। सिंपल सी बात, इधर देखो आप लोग दोस्तों ध्यान रखेंगे, एक तो डॉग का, डॉग का यानी कुत्ते का। अगर आप लोगों को पूछा जाए कि डॉग में क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी होती है, आप लोग बोलेंगे 78। जैसे अभी मैंने बताया ना ह्यूमन में, इंसान में कितनी होती है, 46 होती है, वैसे ही आप लोगों को डॉग में याद रखनी है कितनी, 78 होती है। दोस्तों चिंपांजी का आप लोगों को ध्यान रखना है, चिंपांजी में होती है 48। अब आप लोग मुझे बताएंगे पिग में कितनी होती है, मैं नहीं बताऊंगा पिग में कितनी होती है, और आप लोगों को कैट में यानी बिल्ली में बतानी है। इन दोनों में क्रोमोसोम की संख्या बताओ, मैं नहीं बताऊंगा यार, ठीक है। अब क्यों नहीं बताऊंगा इसका कारण तो आप लोग समझ ही गए होंगे। बताओ, तब तक थोड़ा सा पानी पी लेते, बताओ आप।
क्या बात है, क्या दोनों में ही अड़तीस अड़तीस होंगे क्या? तो भैया यार एक बजे वाली क्लास में मैंने कितना चिल्ला चिल्ला के बताया आपको कि भैया पिग में और बिल्ली में दोनों में क्रोमोसोम की संख्या अड़तीस होती है। और ये वाला क्वेश्चन तो इस बार पूछा भी गया था, बिल्ली में क्रोमोसोम की संख्या। तो इन दोनों का ध्यान रखेंगे, दोनों में ही कितनी कितनी होती है, अड़तीस अड़तीस होती है ना। बस आप लोग इतना याद रखेंगे। अड़तीस का मतलब क्या है, उन्नीस पेयर हो गए है ना, उन्नीस पेयर पियर ये सुअर में और उन्नीस पेयर बिल्ली में। दोस्तों एक चीज आप लोगों को और ध्यान रखना है, अगर आप लोगों से पूछा जाए, जैसे इस बार के एनटीपीसी में पूछा गया था कि जो मटर का पौधा होता है ना, मटर का पौधा, भैया ये भी तो एक जीव है, इसमें भी तो कोशिका पाई जाएगी, इसमें भी तो क्रोमोसोम पाए जाएंगे, तो मटर के पौधे में कितने पेयर, कितने जोड़ी पाए जाते हैं? क्रोमोसोम नहीं पूछा गया था, कितने जोड़ी पाए जाते हैं, कितने पेयर्स पाए जाते हैं बताओ। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, क्योंकि आपको पता है मेंडल साहब ने जो एक्सपेरिमेंट करे थे वो मटर के पौधे पर करे थे, तो एटलीस्ट मटर का तो आप लोगों को पता होना ही चाहिए ना। तो मटर में पाए जाते हैं दोस्तों सात जोड़ी यानी सात पेयर। सर और क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, और मैं आपको बता देता हूं, आप लोगों से पूछा जाए अगर सबसे ज्यादा क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं, जैसे मान लो मैं आप लोगों के चार ऑप्शन दे रहा हूं यहां पर, एक दो तीन चार, इन तीनों में देखो इनमें से सबसे ज्यादा क्रोमोसोम किसमें मिल रहे हैं आपको, डॉग में या कुत्ते में। क्लियर है क्या? लेकिन मैं अगर बात करूं ओवरऑल की बात करें, ओवरऑल की बात करें सबसे ज्यादा क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं, ये क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं, तो इसका आंसर क्या होगा? ठीक है, तो इसको आप लोग लिख लेना अपने, मैं इसको रफ कर रहा हूं एक बार, चलो इधर लिख लेता हूं। देखो अगर आप लोगों से पूछा जाए हाईएस्ट नंबर ऑफ क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं, तो दोस्तों ये एक प्लांट है जिसका नाम है ऑफिग्लोसम रेटिकुलेटम। इसमें कितने पाए जाते हैं दोस्तों, 630 पेयर, 630 जोड़े, यानी तो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स निकालने तो उसका डबल करो आप। और अगर आप लोगों से बोला पूछा जाए सबसे कम, ठीक है, लोएस्ट नंबर ऑफ क्रोमोसोम किसमें मिलेंगे, सबसे कम क्रोमोसोम की संख्या दोस्तों ये मिलेगा मिर्मिका पिलोसुला। ये एक बेसिकली चींटी है, ऑस्ट्रेलिया में आप लोगों के पाई जाती है, तो इसमें केवल और केवल एक पेयर, एक जोड़ा मिलेगा। ठीक है, चले आगे, बहुत बढ़िया। बस ये वाले डाटा आप लोगों को ध्यान रखने थे। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं। अब मेरे प्यारे दोस्तों मैं फिर से बता देता हूं, प्रोकैरियोटिक कोशिका में मैंने आप लोगों को क्या क्या पढ़ाया, cell wall, cell membrane, cytoplasm, chromosome. इसके अलावा मैंने कुछ भी नहीं पढ़ाया। अब मैं आप लोगों को यहां पर लिख लो, यूकैरियोटिक कोशिका में एक्स्ट्रा क्या क्या पाया जाता है वो मैं स्टार्ट करने वाला हूं। यूकैरियोटिक कोशिका में एक्स्ट्रा क्या क्या पाया जाता है उनकी हम लोग बात करने वाले हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट आप लोग का हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया आप लोगों को प्रोकैरियोटिक में नहीं मिलेगा, कहां मिलेगा? केवल और केवल यूकैरियोटिक में मिलेगा। आप लोगों को माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में मुझे पढ़ाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जब मैंने रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ाया था, श्वसन तंत्र, तब भी मैंने पढ़ाया था, बट कोई बात नहीं, इसके बारे में कुछ विशेष बात कर लेते हैं। दोस्तों जो हमारी कोशिका है ना, जैसे देखो माइटोकॉन्ड्रिया कुछ ऐसा नजर आता है, ऐसा नजर आता है माइटोकॉन्ड्रिया, क्लियर है क्या? माइटोकॉन्ड्रिया आप लोग को ऐसा नजर आएगा। तो हमारी जो कोशिका है ना, देखो ये रहा कोशिका के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया, अगर इसको जूम करके देखोगे ना, ये देखो कुछ ऐसा नजर आएगा, ये देखो कुछ ऐसा नजर आएगा, ऐसा नजर आएगा माइटोकॉन्ड्रिया। तो आप लोगों को डायग्राम पे ध्यान नहीं देना, आप लोग सिंपल सी बात ध्यान रखिए, हाँ भैया कोशिका के अंदर एक कोशिकांग होता है जिसको हम लोग माइटोकॉन्ड्रिया बोलते हैं। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर इसकी डिस्कवरी किसके द्वारा हुई, इसकी खोज, तो इसकी खोज हुई थी दोस्तों रिचर्ड एल्टमैन के द्वारा। इसकी खोज किसके द्वारा हुई थी? रिचर्ड एल्टमैन के द्वारा हुई थी। बट दोस्तों रिचर्ड एल्टमैन ने इसका नाम माइटोकॉन्ड्रिया नहीं रखा था, उन्होंने इसका नाम क्या रखा था? उन्होंने इसका नाम रखा था दोस्तों बायोब्लास्ट। क्या रखा था? अरे क्या रखा था? बायोब्लास्ट रखा था। अब फिर क्वेश्चन आता है कि सर ये वाला नाम किसने दिया, फिर माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने दिया? तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि ये माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने दिया, फिर ये माइटोकॉन्ड्रिया ये वाला नाम किसने दिया, तो ये वाला नाम दिया था दोस्तों कार्ल बेंडा ने। क्लियर है क्या? क्लियर है? ये आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। आ जाओ, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है दोस्तों, कोई भी कोशिका होती है ना, जैसे हमारी पूरी बॉडी कोशिकाओं से मिलकर बनी हुई है और हमारी पूरी एनर्जी, पूरी बॉडी को एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, इसका मतलब पूरी बॉडी की जितनी भी कोशिका है ना सबको एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। दोस्तों एनर्जी कैसे बनती है, मैंने आप लोगों को रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में भी पढ़ाया था, अभी पिछले वाली स्लाइड पे भी मैंने बताया। तो कुल मिला के हमारी कोशिका के पास में जो एनर्जी, जैसे मैं आप लोग के पास में पूछूं कि आपके पास में कितनी संपत्ति है, इस बात का पता कैसे लगाओगे? जैसे भैया मैं बोलूं कि मेरे पास में सौ रुपए है, आप लोग बोल रहे हैं सर गरीब आदमी, मेरे पास सर देखो एक करोड़ रुपए, कोई बोल रहा है देखो गरीब सर मेरे पास दो करोड़ रुपए। तो आप लोग जो भी अपनी वेल्थ है, है ना, आपके पास में कितना मनी है, इस चीज को किसमें मेजर कर रहे हो? रुपीज में मेजर कर रहे हो। रुपीज में जितने ज्यादा आपके पास में रुपीज है, आप लोग बोलेंगे आपके पास में उतनी ही ज्यादा वेल्थ है।
सिमिलरली जो कोशिका की एनर्जी होती है ये हम लोग कैसे मापते हैं? कोशिका में जितने एटीपी के मॉलिक्यूल्स बनेंगे, एटीपी के अणु जितने ज्यादा बनेंगे ना, हम लोग बोलेंगे क्या कि कोशिका के पास में उतनी ही एनर्जी है। इस एटीपी की फुल फॉर्म क्या होती है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। देखो नहीं बताऊंगा, रेस्पिरेटरी सिस्टम में बहुत बहुत डिटेल में हम लोगों ने इसको डिस्कस करा है। तो कुल मिला के हम लोग देखेंगे कोशिका की एनर्जी कैसे नापेंगे, जूल में, कैलोरी में, इनमें नहीं नापते। हम लोग देखेंगे एटीपी के मॉलिक्यूल जितने बनेंगे उतनी ज्यादा एनर्जी होगी। इसीलिए हम लोग एटीपी को बोलते हैं क्या? Currency of currency of cell energy, यानी सेल की जो एनर्जी है ना, अरे कोशिका की जो ऊर्जा है ना, उसकी मुद्रा क्या है, उसको किसमें माप रहे हो आप लोग? एटीपी में नाप रहे हो। अब दोस्तों ये जो एटीपी के मॉलिक्यूल्स बनते हैं, जहां एनर्जी बनती है कोशिका में, ये स्टोर कहां पर होती है एटीपी के मॉलिक्यूल्स? तो ये एटीपी के मॉलिक्यूल्स स्टोर होते हैं आप लोगों के कहां पर स्टोर होते हैं? ये आप लोगों के माइटोकॉन्ड्रिया में स्टोर होते हैं। तो कुल मिला के कोशिका की सारी की सारी एनर्जी किसके पास में है सर? माइटोकॉन्ड्रिया के पास में। इसीलिए हम लोग माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एनर्जी हाउस बोल दीजिए या फिर आप लोग पावर हाउस बोल दीजिए। क्लियर है क्या? अरे क्लियर है क्या? ठीक है, समझ गए, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है दोस्तों, जब भी किसी कोशिका का निर्माण होता है तो कोशिका में तो बहुत सारी चीजें पाई जाती है, तो सबसे पहले किसका निर्माण होता है? सबसे पहले दोस्तों आप लोगों का जो फर्स्ट ओरिजिनेटेड ऑर्गेनल होता है ना, यानी पहला ऐसा कौन सा कोशिका अंग है जो सबसे पहले बनता है, आपका माइटोकॉन्ड्रिया बनता है, क्योंकि बेसिकली इसके पास में तो एनर्जी स्टोर होगी, फिर उस एनर्जी से बाकी के बा, बाकी के कोशिकांग बनेंगे। क्लियर है क्या? चले आगे, चले भैया आ जाओ, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, अगर आप लोगों से पूछा जाए, देखो ध्यान से समझ दो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है। जैसे ये हमारी कोशिका है दोस्तों, कोशिका के अंदर होता है न्यूक्लियस यानी केंद्रक। अगर मैं आप लोगों से पूछूं डीएनए कहां पर पाया जाता है, आप लोग क्या बोलोगे? सर अभी आपने बताया था कि है ना न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम होता है, वो डीएनए से मिलकर बना होता है। तो अगर मेरे से कोई पूछेगा डीएनए कहां पर पाया जाता है, सर मैं बोल दूंगा न्यूक्लियस में पाया जाता है, केंद्रक में पाया जाता है। लेकिन अगर आप लोगों से पूछे कि न्यूक्लियस केंद्रक के अलावा और कहां पर डीएनए मिलेगा, दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया में भी डीएनए मिलता है। अब सर ये डीएनए है क्या, फिर से बता दो एक बार। डीएनए वही पदार्थ है जिसकी वजह से आपके पेरेंट्स, मतलब आपके पेरेंट्स से आप में कोई ना कोई तो चीज आई होगी ना, तभी तो भैया आपके जो लक्षण है, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आपके माता पिता जैसी है। जैसे हो सकता है अगर आपके फादर के बाद बाल कर लिए तो आपके भी बाल कर लिए, इसके पीछे कारण क्या है? क्योंकि ये वाली प्रॉपर्टी जो है, ये वाली जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो अपने पापा से आई है। तो जरूर भैया एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में कुछ आ रहा होगा, उसी कुछ को हम लोग अभी डीएनए बोल रहे हैं।
तो अगर आप लोगों से पूछा जाए न्यूक्लियस में जो डीएनए पाया जाता है वो किसका होता है, मदर का होता है या फादर का होता है? न्यूक्लियस में जो डीएनए होता है ना वो किसका होता है, दोनों का होता है, मदर का यानी माता का भी होता है और फादर यानी पिता का भी होता है। क्लियर है क्या? लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो डीएनए होता है ना वो किसका होता है, केवल माता का होता है, केवल माता का होता है। और दोस्तों जिसके पास में खुद का डीएनए होता है ना, जैसे भैया एक चीज मुझे बताइए, एक छोटी सी यार बताइए, है ना, जैसे भैया बात करते हैं हम लोग जॉब कर रहे हैं सभी, है ना, जैसे मैं भी जॉब कर रहा हूं कहीं पर किसी के लिए, आप जब नौकरी, जब आपका सिलेक्शन होगा आप भी जॉब करेंगे किसी के लिए, किसी के लिए मतलब आप लोग अपने डिपार्टमेंट के लिए करेंगे। लेकिन मान लो यार किसी की खुद की कंपनी हो यार, तो उसका अलग ही मजा है ना। तो सिमिलरली भैया जो डीएनए ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है, जिसके पास में डीएनए होता है ना, मतलब वो अपने आधे से ज्यादा काम खुद कर लेता है, ये मान लो आप। तो जिसके पास में खुद का डीएनए होता है ना उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल बोलते हैं। ऑर्गेनली का मतलब होता है कोशिका अंग, कोशिका के अंदर जितने भी अंग पाए जाते हैं उसको ऑर्गेनली बोलते हैं, चाहे वो माइटोकॉन्ड्रिया हो, चाहे वो राइबोसोम हो, कोई भी हो। तो इसको हम लोग सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें डीएनए पाया, पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, ठीक है, आ जाओ, कहानी क्लियर है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं लाइसोसोम में। क्या मैंने लाइसोसोम के बारे में प्रोकैरियोटिक Cell में पढ़ाया था क्या? नहीं पढ़ाया था। तो सिंपल सी बात है, इसका मतलब क्या है, यह केवल और केवल यूकैरियोटिक Cell में आप लोगों को मिलेगा। छोटी सी बात। अब सर लाइसोसोम होता क्या है, तो देखो मैं पहले इधर आप लोग को शॉर्ट में बता देता हूं और फिर आप लोग इस इधर पूरे एक एक चीज लिखते रहेंगे। देखो दोस्तों हमारी जो कोशिका है ना, इसके अंदर मान लो ये रहा आपका लाइसोसोम, मान लो ये ये मान लो ये लाइसोसोम है, क्लियर है दोस्तों। इस लाइसोसोम के अंदर कुछ खतरनाक लिक्विड भरा होता है, कुछ तरल तरल भरा होता है, इनको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोलिटिक एंजाइम। क्या बोलते हैं इसको? हम लोग बोलते हैं हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स। दोस्तों हाइड्रो का मतलब क्या होता है? हाइड्रो का मतलब होता है पानी, लिटिक का मतलब होता है तोड़ना, यानी इसके अंदर कोई ऐसा पानी, ऐसा लिक्विड भरा हुआ है जो किसी चीज को तोड़ सकता है, ठीक है। तो सर इसका काम क्या है, लाइसोसोम का काम क्या है, या लाइसोसोम के अंदर जो पाया जा रहा है इसका काम क्या है? दोस्तों इसके दो काम है, इसके दो काम है। पहला काम क्या है, जब भी कोई Cell ग्रोथ कर रही होती है भैया, जैसे हमारी बॉडी ग्रोथ करती है तो हमारी Cell भी ग्रोथ कर रही होगी, और कई बार क्या होता है Cell मैच्योर हो जाती है, फिर नई कोशिका बनती है। तो पहली बात क्या है, जब आप लोगों की Cell ग्रोथ कर रही होती है ना, जब आप लोगों की कोशिका, जब आप लोगों की कोशिका बढ़ रही होती है, या मैं बोलूं जब आप लोगों की कोशिका वृद्धि कर रही होती है ना, तब इसका काम क्या होता है, वृद्धि कर रही होती है, तब इसका काम क्या है? तो आप लोगों को मान लीजिए दोस्तों आपकी बॉडी में कोई बैक्टीरिया आ गया या आपकी बॉडी में कोई वायरस आ गया, तो भैया आपकी कोशिका पे आए ना, तो ये जो आपका लाइसोसोम होता है ना, ये उसको खत्म करता है, ये ये उसको क्या करता है, खत्म करता है। तो अगर आप लोगों से बोले जब आप लोग की सेल ग्रोथ कर रही है तब इसका काम क्या है, तब क्या है दोस्तों, बैक्टीरिया यानी आप लोग के जीवाणु, वायरस यानी विषाणु, इनको क्या करता है दोस्तों, इनको खत्म करता है। ठीक है, क्लियर है? ठीक है दोस्तों, दूसरी बात क्या होती, दूसरा काम क्या है इसका, जब आप लोगों की बॉडी, जैसे मान लीजिए सेल में दो चीजें होती है, या तो वो ग्रोथ करेगी और मैच्योर होने का मतलब वो डेड हो गई, अब उसकी जगह नई कोशिका बनेगी। तो दोस्तों जब ये सेल मैच्योर हो जाती है, मैच्योर का मतलब सिंपल सी बात समझ लो बूढ़ी हो गई। जब सेल क्या हो गई, ये लिख लो इधर शॉर्ट में लिख लो, देशी भाषा में बूढ़ी हो गई। अब जब सेल मैच्योर हो जाती है ना, तो एक्चुअली में लाइसोसोम होता है ना, वो आपका फट जाता है। फटने की वजह से इसका ये जो लिक्विड वाला पार्ट है ना, ये सारा का सारा इस कोशिका में आ जाता है। और अगर इस कोशिका में आ जाएगा, ये तो सर खतरनाक लिक्विड था, ये तो इस कोशिका को भी मार देगा, बिल्कुल सर इस पूरी कोशिका को खत्म कर देता है। इसीलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, सुसाइडल बैग बोलते हैं। इसने अपनी ही कोशिका को खत्म कर लिया। तो दूसरा काम क्या है दोस्तों, जब सेल मैच्योर होता है ना, तो जब ये आप लोगों का लाइसोसोम फट जाता है और ये खतरनाक लिक्विड बाहर आ जाता है, जिससे पूरी की पूरी कोशिका खत्म हो जाती है। तो इसने अपनी ही कोशिका को मार दिया, इसीलिए हम लोग इसको सुसाइडल बैग यानी आत्महत्या की थैली भी बोलते हैं। सर एक दो नाम और दो यार, इसमें खतरनाक काम कर रहा है, इसको भैया एटम बॉम्ब ऑफ सेल भी बोला जाता है। क्लियर है क्या? आ जाइए। तो पहले हम लोग, अरे थम्स अप करो, सेशन को लाइक करो, क्या सारी चीजें समझ में आ गई? प्लीज जल्दी से बताइए, अरे जल्दी से बताइए। और प्लीज यार सेशन को लाइक करो, से बिल्कुल ठंडे बैठे रहते हो, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखिए, ये आपके कोशिका के अंदर जो लाइसोसोम पाया जाता है ना, वो कुछ ऐसा पाया जाता है। अब इस पे ध्यान मत दो, सिंपल सी बात ध्यान रखते हैं क्या क्या पूछा जा सकता है कि सर हमारी कोशिका के अंदर ये जो लाइसोसोम है ना, जो लाइसोसोम है, ये लाइसोसोम जो है, लाइसोसोम है, इसकी डिस्कवरी किसने करी? क्लियर है क्या? इसकी डिस्कवरी किसने करी? तो आप लोगों का पहला क्वेश्चन यही बनता है। तो इसकी डिस्कवरी जो करी थी वो क्रिश्चियन डी डुवे जी ने करी थी। बात आती है कि सर इसके कुछ अन्य नाम भी है क्या? बिल्कुल इसके अन्य नाम मैं आपको बताऊंगा, पहले आप लोग यहां पर ये नोट कर लेंगे, ये अरे अपने कॉपी में लिख लेंगे, ये छोटी चीज है, अलग से जब आप लोग नोट्स बनाए साइड में लिख लेना। अभी के लिए मैं इसको रफ कर रहा हूं, मैं अभी के लिए मैं इसको रफ कर रहा हूं, छोटी सी चीज है, अपने नोट्स में आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है, जिससे मैं यहां पर लिख सकूं, ठीक है। वैसे तो आप लोग को याद ही रह जाएगी, इतने कोई खास नहीं है।
तो आ जाइए इस लाइसोसोम के और अन्य क्या-क्या नाम होते हैं, आइए डिस्कस करते हैं ना, और क्या-क्या नाम होते हैं समझो। तो भैया लिख लो, also known as cells suicidal बोल, सुसाइडल बैग। इसको कोशिका का आत्मघाती थैला भी बोला जाता है या आत्महत्या की थैली भी बोला जाता है इंग्लिश में सुसाइडल बैग। सर और किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? इसको डिस्पोजल बैग भी बोला जाता है। मतलब ये जो आप लोगों का है ना, इसने पूरी सेल को डिस्पोज कर दिया। नेक्स्ट है, इसको एटम बॉम्ब भी बोलते हैं। जब एटम बॉम्ब फटता है तो आपको पता है कितनी हानि होती है यार, वहां पर अगर कोई इंसान रह गए तो आपको पता है क्या होने वाला है। तो जब ये फट जाती है ना तो पूरी कोशिका को खत्म करती है। That's why it is known as atom bomb of cell. इसको दोस्तों क्लीनर्स भी बोलते हैं, सफाई कर्मचारी कोशिका का, कोशिका को इसने क्लीन कर दिया बिल्कुल। कहानी क्लियर है? बताओ। चाय ठंडी करवा दी तुमने मेरी। अब चाय वाय ऐसे नहीं कभी सर आओ घर पे चाय पियो आपके सर, थोड़ा नाश्ता करो सर, पीरियोडिक टेबल करा दो सर, ये करा दो सर, ये करा दो सर, हिंदी में करा दो सर, इंग्लिश में करा दो। चले आगे। अरे भैया ये विकास दुबे नहीं है, क्रिश्चियन डी दुबे है। विकास दुबे जी तो गए भैया कोई नई रिसर्च करने, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं राइबोसोम की। सर आपने राइबोसोम में, राइबोसोम के बारे में सेल ये प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं बताया था, वहां पर केवल चार चीजें बताई थी, कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य और क्रोमोसोम। मैंने वहां पर नोट लिखवाया था, ध्यान से देखो। और यहां पर भी लिखवा देता हूं, जो राइबोसोम है ना ये आप लोगों को यूकैरियोटिक में मिलेगा बस, ये आप सॉरी प्रोकैरियोटिक में भी मिलेगा और यूकैरियोटिक में, दोनों में मिलेगा ये आपको, ठीक है। अब सर ये राइबोसोम दिखता कैसे है, पहले इसकी फोटो दिखाओ मेरे को। देखो ये आप लोगों की कोशिका हो गई। अब इस कोशिका के अंदर क्या होता है दोस्तों, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ये छोटे छोटे दाने दिख रहे हैं, छोटे छोटे दाने, ये छोटे छोटे दाने दिख रहे हैं, ये रेड रेड से कलर के देखो दिख रहे हैं क्या? ये छोटे छोटे दाने दिख रहे हैं क्या? अरे दिख रहे हैं क्या? ये छोटे छोटे दाने दिख रहे हैं क्या? ये देखो छोटे छोटे, यही आप लोगों के क्या है, राइबोसोम है। अगर आप लोग ध्यान से देखोगे ये राइबोसोम, ये जो छोटे छोटे दाने हैं वो है कहां पर सर? ये कोई है ना ऐसे कुछ नेटवर्क सा है, कुछ जालियों सा है, उस जालियों के ऊपर पाए जा रहे हैं। देखो तो ये आपको कुछ ऐसे जालियों सा कुछ दिख रहा है क्या? अब ये जालियां क्या है, ये नेटवर्क क्या है, अभी मैं थोड़ी देर बाद में बताऊंगा, बट इस पे देखो, इस पे पाए जा रहे हैं दाने जैसे स्ट्रक्चर पाए जा रहे हैं, इसी को आप लोग बोलते हो राइबोसोम। इसी को आप लोग क्या बोलते हो, राइबोसोम बोलते हो। और अगर आप लोग इस राइबोसोम को भी जूम करके देखोगे तो आप लोगों को कुछ इसमें दो पार्ट नजर आएंगे, ऐसे स्नोमैन के जैसा नजर आएगा ये।
इसको अगर बहुत बड़ा करके देखोगे ना तो ऐसे ये दो पार्ट से मिलकर बना होता है, ऐसे दो पार्ट से मिलकर बना होता है। ये तो खैर कुछ ज्यादा ही मैंने बड़ा कर दिया, समझ गए बात को, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे जो राइबोसोम होता है ना वो दो सब यूनिट से मिलकर बना होता है ना, एक तो देखो ये चीज और एक ये, दोनों चीजें मिलकर बना के क्या बना रही है, राइबोसोम बना रही है, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये आता है कि सर राइबोसोम की डिस्कवरी किसने करी, वो आप लोग बताइए। तो राइबोसोम की जो डिस्कवरी हुई थी वो हुई थी जॉर्ज एमिल पैलाडे के द्वारा। क्लियर, जॉर्ज एमिल पैलाडे के द्वारा। बट दोस्तों इन्होंने इसका नाम राइबोसोम नहीं रखा था। भैया डिस्कवरी किसने करी, पैलाडे नामक साइंटिस्ट ने करी। जैसे भैया आज आपको डिस्कवरी कर दो, आप में से आ जाए कोई लड़का, नाम बताओ, जैसे योगेश हुड्डा जी है, इन्होंने कोई एक अलग ही चीज की खोज कर दी, तो भैया सरकार इनसे पूछे बताओ उसका नाम क्या रखे। अभी ऐसे थोड़ी बोलेंगे रख लो आपके हिसाब से, इसका नाम रखो योगेश, योगेश वाला। इन्होंने कोई नई जगह बना दी, एक नई कॉलोनी बना दी इन्होंने, मान लो बहुत बड़े बिल्डर बन गई है, एक शानदार कॉलोनी बना दी, तो सरकार ने बोला बताओ उस कॉलोनी का नाम क्या रखो, जो बोलेंगे योगेश नगर रखो सर। ऐसे थोड़ी कि अपने हिसाब से रख लो, वो अपने हिसाब से फिर वो अपने नेताओं के नाम पे रख लेंगे खुद, और वो वाले नेता नहीं जिन्होंने देश के लिए कुछ अच्छा किया है, वो वाले नेता है जो भी देश को गर्त में लेके जा रहा है। तो इन्होंने जो नाम रखा वो क्या रखा, पैलाडेस कॉप्सुकल्स रखा। दोस्तों कॉप्सुकल्स का मतलब है कण। इन्होंने बोला यार छोटे छोटे कण को नाम रख दो, पैलाडे के कण, पैलाडे के कॉप्सुकल्स, या फिर या फिर इसको आप लोग पैलाडे ग्रेनुअल्स भी बोल सकते हो। दोस्तों ग्रेनुअल्स का मतलब क्या होता है, छोटे छोटे कण। तो हिंदी में इसको बोलेंगे पैलाड के कॉप्स, इसको कण बोल लो, कण बोल लो ना। इन्होंने क्या रखा, इनका नाम पैलाडे के कण रख दिया, ठीक है। अब सर इसका काम तो बताओ। तो दोस्तों आप मुझे बताइए कि क्या आपकी कोशिका में प्रोटीन का निर्माण होता है क्या? क्या आपकी कोशिका में प्रोटीन का निर्माण होता है क्या? और अगर प्रोटीन का निर्माण होता है तो फिर प्रोटीन खाते क्यों तुम, मुझे ये बताओ, फिर प्रोटीन खाते क्यों तुम? जब आपकी बॉडी में ही निर्माण हो रहा है, आपकी कोशिका में हो रहा है, फिर प्रोटीन खा क्यों रहे हैं? दोस्तों ध्यान से देखो, देखो एक्चुअली में छोटी सी बात यह है, प्यारी सी बात और बिल्कुल अंदर राज की बात, कि जो आप लोग प्रोटीन खा रहे हो ना उसी से वापस प्रोटीन बन रहा है। हैं सर कैसे? क्योंकि दोस्तों जब प्रोटीन का पाचन होता है आप लोगों का अमीनो अम्ल मिलते हैं और अमीनो अम्ल जुड़ के ही प्रोटीन बनाते हैं। तो पहले जो आपने प्रोटीन खाया उससे अमीनो अम्ल मिले और फिर वही अमीनो अम्ल मिलके प्रोटीन बना लिए। तो सर जब प्रोटीन वापस बना, बनाना था तो उसको तोड़ा क्यों? समझो दोस्तों बात को। जैसे आपको पता है हमारी बॉडी में हम, हमें कोई डिजीज हो जाती है तो डिजीज से लड़ने के लिए आपकी बॉडी क्या बनाती है, एंटीबॉडीज बनाती है। दोस्तों आपकी बॉडी में अलग अलग एंजाइम्स बनते हैं, तो ये काई के बने होते हैं, प्रोटीन के तो बने होते हैं। तो जो आपने प्रोटीन खाया उसको पहले मॉडिफाइड करना पड़ेगा ना, पहले तोड़ना पड़ेगा, फिर अपने हिसाब से वो बनाएगी कि यार चलो एन, इसका एंजाइम बनाना है, इसकी एंटीबॉडीज बनाना है। कुछ कुछ हार्मोन आप लोगों के ऐसे होते हैं जो प्रोटीन के बने होते हैं। तो कुल मिला के हमारी कोशिकाओं में, जैसे मैंने बोला कि लीवर से है ना, जैसे मैंने बोला किसी कोशिका, किसी अंग से है ना कोई एंजाइम्स बन रहा है, तो बेसिकली वो एंजाइम कहां से बन रहा होगा, उस अंग की कोशिकाओं से मिल मिलके बना होगा। और एंजाइम क्या एक प्रोटीन है, तो आप लोग बोल सकते हो ना कोशिका में प्रोटीन का निर्माण हो रहा है। तो सर कोशिका में प्रोटीन का जो निर्माण होता है वो किसके द्वारा होता है, राइबोसोम के द्वारा ही होता है। इसीलिए इस राइबोसोम को हम लोग प्रोटीन की फैक्ट्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रोटीन की फैक्ट्री बोलते हैं, प्रोटीन का कारखाना बोलते हैं। ठीक है, आ जाओ। ठीक है, अब बात आता है कि हाँ एक चीज तो है, सॉरी बताना भूल ही गया, इसका जो डिस्कवरी हुई थी वो किसके द्वारा हुई थी, जॉर्ज एमिल पैलाडे के द्वारा। लेकिन इन्होंने एक नाम रख दिया था पैलेडेस कॉर्पसुकल्स, ये पैलाडे के कण। तो फिर सर ये नाम किसके द्वारा दिया गया, ये जो राइबोसोम नाम जो था, ये जो राइबोसोम नाम है ना वो रिचर्ड बी रॉबर्ट्स के द्वारा दिया गया था। ठीक है, ठीक है, इसको समझ गए, प्रोटीन की फैक्ट्री बोलते हैं। अब आप लोग ध्यान से देखोगे तो इस कोशिका में आप लोगों को ऐसे कुछ दिख रहे थे कि देखो ऐसे कुछ दिख रहे थे जिसके ऊपर राइबोसोम पाए जा रहे थे। तो दोस्तों ये ऐसे दिखने वाले ना, ये ट्यूब जैसे कुछ स्ट्रक्चर दिख रहे थे, ये बेसिकली आपका क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। आ जाइए इसके बारे में समझते हैं नेक्स्ट कोशिका अंग के बारे में। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसको हम लोग अंतःप्रद्रव्यी जालिका बोलते हैं, और ध्यान रखेंगे प्रोकैरियोटिक में नहीं पाई जाती है, केवल और केवल यूकैरियोटिक में पाई जाती है। ठीक है, आ जाओ। अब बात करते हैं कि सर अगर इसको वर्ड को तोड़ के देखो ना, तोड़ के देखो, एंडो का मतलब होता है इनसाइड, प्लाज्मिक का मतलब है प्लाज्मा, रेटिकुलम का मतलब है नेटवर्क। मतलब यार कोशिका के अंदर वैसे कुछ नेटवर्क से आप लोगों को मिलेंगे। देखो ये देख पा रहे हो कि ये नेटवर्क ही तो है, अरे कुछ देख रहे हो, नेटवर्क का मतलब क्या होता है, एक चीज से करी क्या आपने भी नेटवर्क मार्केटिंग कि दो जनों को जोड़ो, फिर दो चार को जोड़ेंगे, फिर आप लोग एक दिन इतने अमीर हो जाओगे, है ना। आपके घर में जो डाइनिंग टेबल है उसके ऊपर भैया चांदी का रखा होगा, है ना, आपके पास में बीएमडब्ल्यू होगी, वो बनाते हैं ना बेवकूफ। तो नेटवर्क क्या होता है, एक से दो, दो से तीन, तो यहाँ पर देखो यार इससे ये निकल रहा है, इससे ये, तो पूरा का पूरा नेटवर्क बन रहा है, नहीं बन रहा, ठीक है। तो इसी को आप लोग बोल रहे हो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। दोस्तों अगर आप लोग इस नेटवर्क में ध्यान से देखोगे तो दो चीज आप लोगों को नजर आ रही होगी। दोस्तों कुछ नेटवर्क में यानी कुछ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में आप लोगों को ये येलो येलो कलर के कुछ पार्टिकल नजर आ रहे होंगे। देखो इधर भी नजर आ रहे हैं और इधर भी नजर आ रहे हैं। बेसिकली सर ये येलो येलो पार्टिकल क्या है, ये आप लोगों के राइबोसोम ही है। ये आप लोगों के क्या है, राइबोसोम ही है। तो अगर मैं आप लोगों को बोलूं आपकी स्किन पे अगर कोई छोटे छोटे पार्टिकल रख दे तो जब आप लोग हाथ फेरोगे तो आप लोगों को रफ नजर आएगा या स्मूथ नजर आएगा? सर रफ नजर आएगा। जैसे भैया एक तो पाइनएप्पल है, पाइनएप्पल के ऊपर हाथ फेरो है सर रफ है, काफी रफ है सर, खुरदरा है। तो सिमिलरली जिन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे आप लोगों को राइबोसोम मिलेंगे ना, उनको आप लोग क्या बोलेंगे, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी खुरदरा अंतःप्रद्रव्यी जालिका। और दोस्तों कुछ नेटवर्क होंगे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का कुछ पार्ट होगा जिसके ऊपर कुछ भी नहीं पाया जाएगा, जैसे भैया आम है, मैंगो है, उस पर आप लोग हाथ फेरो, देखो कितना स्मूथ है, मजा आ जाता है। क्लियर है क्या? तो उस वाले एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को आप लोग क्या बोलोगे, जिस पे राइबोसोम नहीं पाए जा रहे उसको बोलोगे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। हिंदी बताऊं इसकी, मुलायम अंतःप्रद्रव्यी जालिका। ठीक है, आ जाओ। अब सर इनका काम क्या है, काम तो बताओ। तो कौन बताएगा मुझे काम? ठीक है, कौन बताएगा मुझे काम? आ जाओ। तो बेसिकली यार इसके दो पार्ट आप लोग देख पा रहे हो। एक तो है आप लोगों का स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं एस ई आर। एक होता है दोस्तों आप लोग का रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको बोलते हैं आप लोग खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। दोस्तों इस रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का कार्य क्या है? ये बेसिकली राइबोसोम को जगह दे रहा है कि भैया आजा मेरे पास में बैठ जा। और राइबोसोम का काम क्या है? प्रोटीन बनाना। तो कुल मिला के जो आपका रफ एंडोप्लाज्मिक है ये प्रोटीन बनाने में सहायक है क्या? अरे ये प्रोटीन, मैं बोल सकता हूं यहां पर प्रोटीन का निर्माण हो रहा है, प्रोटीन बनाने में सहायक है। अरे बताओ। ठीक है दोस्तों, सिमिलरली आपकी बॉडी में जैसे प्रोटीन का निर्माण होता है, वैसे ही हमारी बॉडी में फैट का भी निर्माण होता है, वसा का भी निर्माण होता है। सर कैसे? जैसे कुछ हार्मोन्स होते हैं जो फैट के बने होते हैं। क्लियर है क्या? इवन दोस्तों जब नई कोशिका बनती है, कोशिका में क्या क्या होता है सर? चारों ओर cell wall होता है, कोशिका भित्ति होती है, अंदर cell membrane होती है, कोशिका झिल्ली। अरे कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है? फॉस्फोलिपिड की बनी होती है ना। तो इसको बनाने के लिए भी तो लिपिड चाहिए, फैट चाहिए। तो अगर आप लोगों से पूछे फैट का निर्माण कहां से होता है दोस्तों, फैट का निर्माण होता है एस ई आर यानी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। यहां, यहां से क्या होता है दोस्तों, फैट का निर्माण होता है। क्लियर है क्या? पहली चीज क्लियर है? बताओ। दूसरी चीज कौन बताएगा? आप ही बताओगे, एक बजे वाली क्लास में तीन चार दिन पहले पढ़ाई है, बताओ बताओ, आप ही पढ़ाओगे, मैं नहीं बताऊंगा। बताओ सर, आपने seventy S and eighty S नहीं बताया, I am sorry, मैं मिस हो गया, अभी बताता हूं ना, आई एम रियली सॉरी, मेरे दिमाग से निकल गया, आई एम रियली सॉरी, अभी बताता हूं, है ना, मेरे दिमाग से निकल गया, अभी मैं बता दूंगा, टेंशन मत लो, आप पहले इसको कर लो, है ना। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे, जो भी व्यक्ति अल्कोहल का कंजम्पशन करते हैं, अल्कोहल आपके बॉडी के लिए अच्छा नहीं है, उसका कुछ ना कुछ टॉक्सिक इफेक्ट होता है, जहरीला इफेक्ट होता है। तो उसको डिटॉक्सिफाई, आपकी बॉडी चाहती है ना उसको डिटॉक्सिफाई करना। डिटॉक्सिफाई का मतलब क्या है? उसका जो जहरीला इफेक्ट है उसको कम करना। या दोस्तों ध्यान रखेंगे, जो भी आप लोग मेडिसिन वगैरह लेते हो उसका भी तो कोई ना कोई प्रभाव पड़ता है, तो उसको भी डिटॉक्सिफाई करने का कार्य कौन करता है? आप लोग का स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो आप लोग बोलेंगे डिटॉक्सिफिकेशन का कार्य करता है। और ये वाले सबसे ज्यादा कहां पर पाया जाता है? ये लीवर की जो कोशिकाएं होती है ना उसमें सबसे ज्यादा पाया जाता है ये एस ई आर, क्योंकि लीवर का ही तो मेन काम है डिटॉक्सिफिकेशन करना। ठीक है दोस्तों, एक चीज मुझे बताओ, आप लोग जो भोजन करते हो उसमें कैल्शियम भी होता है, दोस्तों कैल्शियम आप लोगों के ब्लड में आके हर कोशिकाओं के पास में जाता है। तो अगर आप लोगों से पूछे कोशिका में ऐसी कौन सी चीज है जो कैल्शियम को स्टोर करती है, तो बेसिकली दोस्तों कैल्शियम को जो स्टोर करता है ना वो आप लोगों का स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ही करता है। कहानी क्लियर है? तो एक बार फिर से बताता हूं, दो प्रकार होते हैं, क्या क्या डिफरेंस होता है ये मैंने आप लोगों को बता दिया। क्लियर है क्या? आ जाओ। अब एक चीज मुझे बताओ, यहां पर एक चीज मिस हो गई थी राइबोसोम में, एक दोस्त ने याद दिला दिया, बहुत बढ़िया। दोस्तों मैंने आपको बताया राइबोसोम दोनों प्रकार की कोशिका में पाया जाता है, प्रोकैरियोटिक में भी यूकैरियोटिक में। लेकिन दोस्तों प्रोकैरियोटिक में जो राइबोसोम पाया जाता है वो थोड़ा सा अलग है, यूकैरियोटिक में जो राइबोसोम पाया जाता है वो थोड़ा सा अलग है। सर कैसे अलग है? राइबोसोम के दो प्रकार होते हैं, एक तो होता है सेवेंटी एस, एक होता है एटी एस। अगर आप लोगों से पूछा जाए सर प्रोकैरियोटिक में कौन सा राइबोसोम पाया जाता है, आप लोग बोलेंगे सेवेंटी एस वाला पाया जाता है। बस नाम याद रखो, इस एस को बोलते हैं सिडबर्ग, सिडबर्ग कांस्टेंट। अभी आप लोग ये मत पढ़ो, सिर्फ नाम याद रखो। प्रोकैरियोटिक में जो राइबोसोम पाया जाता है वो सेवेंटी एस वाला, और यूकैरियोटिक कोशिका में जो राइबोसोम पाया जाता है वो एटी एस वाला पाया जाता है। ये दो प्रकार होते हैं। अब सर सेवेंटी एस में क्या होता है, इसमें भी दोस्तों यहां का राइबोसोम भी दो चीजों से मिलकर बना होगा, यहां भी यहां का राइबोसोम भी दो चीजों से मिलकर बना होगा। तो कई बार आप लोगों से पूछा जाता है कि जो सेवेंटी एस वाला राइबोसोम है इसकी सब यूनिट क्या है, कौन मुझे बताएगा इसकी सब यूनिट क्या है? जैसे मान लो ये पैंतीस एस प्लस पैंतीस एस होगा या तीस एस प्लस चालीस एस होगा, क्या होगा, कौन बताएगा? तो इसकी जो सब यूनिट होती है वो होती है दोस्तों, कौन बताएगा, आप ही बताओ, जल्दी से बताओ यार, सब यूनिट क्या होगी इसकी? सब यूनिट, सब यूनिट बताओ। बहुत बढ़िया, एक ने बता दिया कि सर थर्टी एस और फिफ्टी एस। अब आप लोग बोलोगे कि सर गिनती नहीं आती कि तीस प्लस पचास तो अस्सी होते हैं। दोस्तों इसको ऐसे, इसमें दस कॉमन होता है, ठीक है ना, इसका जो विभाजन होता है कुछ इसी प्रकार से होता है, इसको तीस एस बोलते हैं, इसको पचास एस बोलते हैं। सिमिलरली दोस्तों एटी एस वाले में ये होता है चालीस एस, ये होता है साठ एस, जोड़ोगे तो सौ आ जाएगा, बट ध्यान रखना इसका क्लासिफिकेशन कुछ इसी प्रकार का होता है, यहाँ पर बीस कॉमन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर चालीस साठ, यहाँ पर तीस प्लस पचास, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट के बारे में। ये तो मैंने पढ़ा दिया, हाँ ये वाली चीज नहीं बताई। हाँ दोस्तों एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, ये चीज तो मैंने आपको बताई दी कि प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाया जाता, केवल और केवल यूकैरियोटिक कोशिका में पाया जाता है। बिल्कुल सर ये बात बता दी, इसके अलावा कुछ और बात भी बताइए, ठीक है। दोस्तों छोटी सी बात आप लोग ध्यान रखिएगा, हमारी हर कोशिका में जितनी भी सारी चीजें मैंने बताई ना, हर कोशिका में मिलेगा। लेकिन अगर आप लोगों से पूछा जाए कि हमारी जो आरबीसी होती है ना, लाल रक्त कोशिका, उसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मिलेगा क्या? मिलेगा क्या सर? नहीं मिलता, नहीं मिलता।
दोस्तों जो हमारी स्पर्म सेल होती है, शुक्राणु होते हैं, अगर आप लोगों से पूछा जाए क्या शुक्राणु में क्या आरबीसी और इसको शुक्राणु करो, हिंदी में मिस हो गया, आरबीसी और शुक्राणु। अगर आप लोगों से पूछे आरबीसी में और शुक्राणु में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाया जाता है कि आप लोग बोलेंगे नहीं सर एब्सेंट होता है। अगर बात आती है कि सर इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की डिस्कवरी किसके द्वारा हुई थी, तो दोस्तों इसकी डिस्कवरी हुई थी गार्नियर के द्वारा। क्लियर है क्या? बट इन्होंने जो नाम दिया था गार्नियर ने, वो क्या दिया था? एर्गोस्टोप्लाज्म दिया था। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए फिर सर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नाम किसने दिया था, तो ये वाला नाम दिया गया था दोस्तों कीथ आर पोर्टर के द्वारा, कीथ आर पोर्टर के द्वारा ये नाम दिया गया था। चले आगे आ जाइए। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट न्यूक्लियस यानी केंद्रक, जो कि प्रोकैरियोटिक में नहीं पाया जाता, यूकैरियोटिक में पाया जाता है। तो हम लोग बेसिकली बात करने वाले हैं इस न्यूक्लियस की। दोस्तों ये न्यूक्लियस क्या करता है, बहुत इंपॉर्टेंट आप लोगों का कोशिकांग है। देखो किसी भी कोशिका में जो न्यूक्लियस होता है ना, तो कोशिका में क्या होता है, जितनी भी एक्टिविटी होती है ना इस न्यूक्लियस के द्वारा कंट्रोल होती है, इस केंद्रक के द्वारा कंट्रोल होती है। इसीलिए न्यूक्लियस को हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रेन ऑफ सेल, यानी कोशिका का मस्तिष्क बोलते हैं, इसको ब्रेन ऑफ सेल बोलते हैं, या फिर आप लोग इसको मैनेजर ऑफ सेल भी बोल सकते हैं। पहली चीज क्लियर है, ठीक है। दोस्तों अगर आप लोगों से पूछा जाए कि कोशिका का कौन सा कोशिकांग सबसे बड़ा है, दोस्तों न्यूक्लियस सबसे बड़ा कोशिकांग होता है, सबसे बड़ा कोशिकांग होता है, सबसे बड़ा कोशिकांग होता है। सर सबसे छोटा कौन सा होता है, यहां पर लिख लो, सबसे छोटा होता है आप लोगों का राइबोसोम। सबसे छोटा कौन सा होता है आप लोगों का, सबसे छोटा होता है आप लोगों का राइबोसोम। तो बेसिकली अभी हम लोग किसकी स्टडी करने वाले हैं, न्यूक्लियस की स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो पहली इंपॉर्टेंट चीज इसमें आती है कि सर इस न्यूक्लियस की डिस्कवरी किसने करी, ये एनटीपीसी का क्वेश्चन इस बार का किस किस की शिफ्ट में आया था कि रॉबर्ट ब्राउन ने किसकी डिस्कवरी करी, क्वेश्चन ये आया था। तो न्यूक्लियस यानी कोशिका में जो केंद्रक है इसकी डिस्कवरी हुई थी रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा। और रॉबर्ट हुक कौन थे, जिन्होंने कोशिका की डिस्कवरी करी, और कोशिका के अंदर न्यूक्लियस होता है, इस, इस चीज की डिस्कवरी किसने करी, रॉबर्ट ब्राउन ने करी। दोस्तों ध्यान रखेंगे, ये जो आप लोग का न्यूक्लियस होता है ना, इसके चारों ओर एक मेम्ब्रेन होती है, एक झिल्ली होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, केंद्रक झिल्ली है ना, इसके चारों ओर एक मेम्ब्रेन पाई जाती है जिसको बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यानी केंद्रक झिल्ली। क्लियर है क्या? ठीक है। और इस न्यूक्लियस के अंदर क्या होते हैं, मैंने बताया ना यार, it contains chromosomes of cell. जो कोशिका के क्रोमोसोम्स होते हैं वो कहां पर आपको मिलेंगे, इधर मिलेंगे, इधर मिलेंगे, सर इधर मिलेंगे, ठीक है, ठीक है। दोस्तों ध्यान रखेंगे, जो ये आपका न्यूक्लियस होता है ना, केंद्रक, इसमें बहुत छोटे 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 क्या होते हैं, पोर्स होते हैं, छेद होते हैं। आप लोग देख पा रहे हो क्या, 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 देख पा रहे हो क्या? ये पोर्स का काम क्या होता है, तो भैया अगर न्यूक्लियस से कोई चीज बाहर जानी है या बाहर से कोई चीज न्यूक्लियस में आनी है तो इसी पोर्स की वजह से वो कार्य हो पाता है।
तो ये आप लोगों का दोस्तों पूरा का पूरा कोशिका कंप्लीट हुआ। सर कंप्लीट कैसे हो गया, अभी तो डीएनए आरएनए कुछ हुआ ही नहीं। सर न्यूक्लियस के अंदर भी थोड़ा डिटेल में बता देना डीएनए आरएनए। तो दोस्तों इसके लिए कल अलग से क्लास रखी गई है साढ़े नौ बजे, हमारा टॉपिक ही ये होगा डीएनए एंड आरएनए। समझ गए बात को? तो आप लोगों को सारे कोशिकांग मैंने बता, यार Golgi apparatus, I am really sorry दोस्तों, गोल्जी एपरेटस रह गया अपना, I am really sorry, Golgi apparatus रह गया, गोल्जी एपरेटस तो पढ़ लो आप, आ जाओ। तो बस एक लास्ट बचा है आप लोग का गोल्जी एपरेटस, जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हैं गोल्जी उपकरण, या फिर आप लोग बोलेंगे गोल्जी काय। सर इसका नाम गोल्जी बॉडी क्यों पड़ा है या गोल्जी एपरेटस क्यों पड़ा है? क्योंकि दोस्तों इसकी जो डिस्कवरी हुई थी वो किसके द्वारा हुई थी? कैमिलो गोल्जी नामक साइंटिस्ट के द्वारा इसकी डिस्कवरी हुई थी। क्लियर है क्या? अब बात आती है कि सर इस गोल्जी बॉडी का काम क्या है, आइए मैं आपको बताता हूं। देखो छोटी सी बात समझो आप, देखो ये हम हमारी कोशिका है, कोशिका के अंदर ये रहा आप लोग का गोल्जी एपरेटस यानी गोल्जी बॉडी। इसका काम क्या होता है देखो ध्यान से समझो। जैसे ये हमारी कोशिका है, ध्यान से समझो, इस कोशिका के अंदर बहुत सारी चीजें खाने की, कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, फैट है। अब दोस्तों सारे एक दूसरे में मिक्स हो जाते होंगे ना, तो दोस्तों उनको अलग अलग पैक करने का काम कौन करता है? जैसे मान लीजिए प्रोटीन को आप लोगों को एक जगह पैक करना है जिसमें और कोई चीजें नहीं जुड़े, तो ये पैक करने का काम किसका होता है? किसका होता है? गोल्जी बॉडी का होता है। जैसे आपको पता है कि ये कोशिका है, इस कोशिका में प्रोटीन क्या है, बहुत ज्यादा है, इस कोशिका में प्रोटीन क्या है, बहुत कम है। तो आप लोग चाहते हो कि यहां का प्रोटीन कुछ यहां पर चल जाए, लेकिन दोस्तों जब यहां से यहां पर जाएगा तो उस प्रोटीन के साथ में कुछ और चीजें मिक्स होकर नहीं चली जाए, तो उसको पैक करने का काम कौन करेगा? उसको पैक करने का काम कौन करेगा? गोल्जी बॉडी। तो इसका काम क्या होता है? भोजन की पैकेजिंग का काम होता है, ये ध्यान रखो, इसका इसका काम होता है पैकेजिंग का काम। और इसीलिए हम लोग इसको मदर ऑफ सेल भी बोलते हैं, यानी कोशिका की माता भी बोलते हैं। क्योंकि भैया आप भी घर से कहीं पर जा रहे हो तो आपकी मदर ही है ना जो सारा सामान रखती है कि भैया ये भी ले जा, ये भी ले जा, दवाई भी रख ले, भैया ये लड्डू खा लेना, ये कर लेना, ये कर लेना। तो इसीलिए हम लोग इसको मदर ऑफ सेल बोलते हैं। क्लियर है क्या? समझ में आ गई? समझ में आ गई बात को? ठीक है, आगे हम लोग कल बात करेंगे डीएनए और आरएनए के बारे में। आप लोगों को इस लेक्चर, ये जो डीएनए आरएनए है ना, ये कल हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, एक क्लास पूरी डीएनए और आरएनए, क्योंकि मजा आपको आ जाएगा। बताओ, ठीक है? हाँ, अब दोस्तों कुछ चीज ऐसी होती है जो प्लांट की कोशिका में अलग होती है, जैसे वैक्यूल, प्लास्टिड। सर इनके बारे में क्यों नहीं पढ़ाया? क्योंकि जब हम लोग बॉटनी पढ़ेंगे तब ये वाली सारी चीजें वहां पर कवर होगी। ठीक है, तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए, अच्छे से पढ़ाई करिए। यहां पर मैंने आप लोगों को लिंक डाल दी है Telegram चैनल की, इससे जुड़ जाइए। और मेरे प्यारे दोस्तों मैं बता रहा हूं, आप लोग कौन से बच्चे हैं जिन्होंने कल बूस्टर की क्लास ली थी, परसों ली थी? आप लोग एक बार, मैं नहीं बोल रहा, उन बच्चों से पूछना कि किस प्रकार के क्वेश्चन है। क्वेश्चन खुद इस प्रकार से बनाया हुआ है, इन क्वेश्चन के माध्यम से आपका हर टॉपिक कवर हो रहा है, हर क्वेश्चन का आपको बेस्ट सॉल्यूशन मिल रहा है। कंटेंट आप लोग देखो हिंदी और इंग्लिश में है और 5 जनवरी से शुरू हुआ है। आप लोग जुड़िए, शानदार मजा आ जाएगा। मैं आपको बोल रहा हूं ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं है जो प्रीवियस ईयर में आया और आप लोगों को इसमें कवर नहीं कर रहा हूं, चाहे NTPC, ALP, JE, group D, RPF है ना। आरपीएफ के पेपर उसी एजेंसी ने कराई थी जो इस बार ग्रुप डी के करवा रही है। 2021 में जो भी आप लोगों के पेपर पूछे गए ना, उसमें जो science के क्वेश्चन आए सब कुछ इंक्लूड कर रहा हूं मैं। सर क्या करना पड़ेगा? बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस है। रेलवे एग्जाम का सब्सक्रिप्शन लो दोस्तों, 6 महीने का लो, बिल्कुल बेस्ट है आप लोगों का, क्योंकि एग्जाम काफी लंबा चलने वाला है। तो ये 2500 रुपए का है दोस्तों। यहां पर आप लोगों से ऑप्शन आएगा कोड लगाने का। कोड लगाना आपका प्यारा आपका दुलारा नीरज 11। जब डिस्काउंट आए ना तो कितने का पड़ेगा डिस्काउंट? 2250 रुपए का पड़ेगा। यानी 2250 में 180 का आप लोग डिवाइड करेंगे तो केवल और केवल यार बारह साढ़े बारह रुपए पड़ रहा है। तो बिल्कुल इकोनॉमिकली आप लोगों के लिए लेकर आया हूं जिससे हर बच्चा ये अफोर्ड कर सके। चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग दिन वाली क्लास में अनअकैडमी पर, और शाम को 4 बजे बूस्टर में अपना ध्यान रखिए। कल मैं पढ़ाऊंगा DNA and RNA. Bye bye.